हेलो स्टूडेंट्स, तो आज का हमारा टॉपिक है जी फोर और coffee club. ठीक है, ये ग्रुप्स हैं अलग अलग कंट्रीज़ के, तो इसमें क्या है उसके बारे में आज हम <clears throat> आज हम जानेंगे। ठीक है, तो मेरा जो आपके लिए टारगेट है कि जीएस के शॉर्ट वीडियो के द्वारा आपके कंसेप्ट क्लियर हो, है ना, क्योंकि जीएस में आपने देखा है कि काफ़ी टफ पड़ता है स्टूडेंट्स को। अलग अलग संस्थान या संस्थाएँ हैं, उनका कभी कभी फुल फॉर्म पूछ लेते हैं या इस टाइप के अलग क्वेश्चन होते हैं। ठीक है, तो जीएस के क्वेश्चन में एक एक नंबर को आपको अच्छे से तैयार करना है। तो इसी क्रम में हम आज डिस्कस कर रहे हैं coffee club या जी फोर क्या है। ठीक है, तो जी फोर देखो चार देशों का समूह है। इसको समझने के लिए पहले हमें संयुक्त राष्ट्र संघ के बारे में जो स्थायी सदस्य हैं सुरक्षा परिषद में उसको समझना होगा। ठीक है, जी फोर में देखो चार कौन से मेंबर आते हैं। जी फोर में आते हैं भारत, ब्राज़ील, जापान और जर्मनी। तो ये चारों आपको याद रखने हैं। अब ये जो चारों देश हैं, ये चारों देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, जिसे हम यूएनएससी कहते हैं शॉर्ट में, उसके मेंबर बनना चाहते हैं। अभी तक सुरक्षा परिषद में पाँच स्थायी देश हैं जिन्हें हम पी फाइव कहते हैं। ठीक है, पी फाइव कौन है उसको आप याद रख सकते हो, F R E C A, फ्रेका, F R E C A. F से क्या है? France, Russia, England, China, America, ये हैं। तो भारत, जर्मनी, जापान और ब्राज़ील चाहते हैं कि वो इस ग्रुप में शामिल हों, जिससे कि उनकी शक्ति बढ़े, उनके पास वीटो पावर आ जाए। ठीक है, अब जो ये नहीं चाहते कि उनके पास ये पावर आए या संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद का विस्तार हो, है ना, दुनिया में सैन्य शक्तियों का विस्तार हो, तो वो उन्होंने बनाया है coffee club. ठीक है, तो इसमें देखो एग्जैक्ट अलग अलग बुक में अलग अलग संख्या लिखी है, तो इसमें लगभग चालीस सदस्य देश हैं। ठीक है, coffee club में है चालीस सदस्य जो इसका विरोध करते हैं कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का जो विस्तार है, ठीक है, ये चाहते हैं विस्तार ना हो। तो एक तरीके से जी फोर के विरोध में बना हुआ ग्रुप है coffee club. तो अब आपको कंसेप्ट समझ आ गया होगा। ठीक है, धन्यवाद।